ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद शास्त्री शुक्रवार का दिन है आश्विन महा के कृष्णबक्ष की त्रयो दशीती थी है इस दिन प्रदोश का वरत रहेगा जो मातायं भेने भक्त जन प्रदोश का वरत करते हैं उनको इसी दिन प्रदोश का वरत करना चाहिए मगा नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंदर्मा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेगा इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई सापित होगा अगर किसी कारण वस्पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़ाद आवश्यक हो तो दही अत्वा जाउ खा करके यात्रा औरम्ब कर सकते हैं राहुकाल जो कि सुबह साड़े दस बजे से शुरू हो करके दो पहर बारा बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवब मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल करने आप अपने एक शेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की कन्या राशी में वहीं चंदरमा सिंग राशी में मंगल ग्रह ब्रशब रासी में, बुद्ध ग्रह कन्या राशी में, देव गुरू ब्रहस पती जोकी मीन राशी में, शुक्र ग्रह सिंग रासी में, शनी देव मकर राशी में, राहु ग्रह मेस रासी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार वरशाप करक कन्या वरश्चिक एवं कुम्ब ये पांच राशियां सबसे अधिक भागी शरी देने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के साथ कारिक्षित्र में उन्नती और प्रगती भी इनको प्राप्त हो सकती ह इसके अलावा घर परिवार में शुब और मंगलिक कारिक्रम की योजना बनेगी जो काम इनके द्वारा पिछले दिनों किये गए थे उनमें भी अपेक्षाकत प्रणिनाम देखने को मिलेंगे अब हम आपको मेस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी प व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक द्रिष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धनलाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोत भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान नाम हासिल होंगे और उपाई के रूप में भैगवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चडाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की धर अध्यात्म के प्रति विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक द्रश्टिकोन रखना आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको म प्रति होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकारत्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रावल का दान किसी भी जर्वत मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवार रहेगा पड़ोसियों के साथ किसी बात को लेकर के कहा सुनी या वैचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज्यादा आवश्यक होगा और पात करते हैं कन्यराशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अध्भूत उर्जाव आत्मेश्वास महसूस करेंगे तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा अपने मन मताबिक कारिक करने से आपको रहत मिलेगी किसी किसी समय भाउपता और आलस्सी की वज़े से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्णुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे दूसरों की समस्यावव वकारियों को सुलजाने में आपके महत्तुपूर्ण भूमी का रहेगी आपके लिए बहतर सम्मान जनक इस्तितियां बनेगी घर में बच्चों की किलकारी संबदित कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है संतान की उन्नतित तथा प्रगती होगी नय वाहन नई जं हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के साथ संपरकों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है भाग्या आपके लिए लापदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा घर की सुक्सुईधाओं संबंदी कारियों में आपका समय व्यतित होगा कुछ नकरत्मक प्रबत्ति के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं आपको मन समन को भी जो है बचा करकर रखने की आउशत्ता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोधेबाजी करते हैं ये लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत आवश्यक होगा वरना आप नुक्सान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज रोज मर्रा की दिंचरिया से हट कर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय विचित होगा किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मद्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिलाकर के समय खुश्णुमा रहेगा रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज जानी बरतना चाहिए किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तु का डान किसी भी गरीव या जरवत्मन यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते ही मकर राशी की धार्मिक वा अध्यात्मिक खेत्र में आपको फाइदा होगा आपका रुझान वहाँ पर जादा रहेगा आपको मनसिक वा शारीर ग्रूप से स्वस्थ भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण जो सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसन रहेगा कुछ समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलत समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्ब राशी की आज आपको महत्तु पूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्तु पूर्ण आतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के निरणय को आपको प्रात्मिकता देना चाहिए यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते ही मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आ के मंदिर में शेहत चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक 4 होगा भागिशाली रंग आपका दो मित्रों यह 바ाराशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बता आया देवाद